Hello student, this is third lecture of English reader chapter third. इसमें हम एक्सरसाइज जानेंगे कि क्या है। तो पहले टिक द करेक्ट देखते हैं। They all lived together in a little house. जो ये सभी कहाँ रहते थे? एक छोटे घर में रहते थे, जो कहाँ था? Down under a hill. The little old man went to the garden to, वो बूढ़ा आदमी क्यों गया था गार्डन में? टू सो ए सीड, एक बीज को गाड़ने के लिए। The little old man wanted to boil the turnip for, तो टर्निप को किस लिए बॉयल करना चाहता था? डिनर के लिए। The little old man called the, उसने किसको बुलाया हेल्प के लिए? लिटिल ओल्ड वुमन को। ब्लैक एंड वाइट कैट ने किसको बुलाया था? ग्रे माउस को बुलाया था। फिर ट्रू फॉल्स हैं। There lived a little young man in a little house, एक छोटा आदमी रहता था, यंग मैन रहता था, ये फॉल्स हो जाए क्योंकि ओल्ड मैन रहता था। Turnip was twice as big as the old man's head, जो टर्निप थी वो दो गुनी थी उसके सिर के, तो ये गलत है, वो कितनी थी? तीन गुनी थी। The little old man and other got the turnip into the house easily, आसानी से ले गए, तो ये भी क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। The little old man water the seed every evening, वो शाम को पानी देता था, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि वो मॉर्निंग में देता था। The little old woman serve the boiled turnip for dinner, dinner के लिए उसने बॉइल्ड टर्निप सर्व की थी, तो ये ट्रू हो जाएगा। The little old man took his spade and went to sow his turnip seed, तो टर्निप सीड के लिए गया था। फिर यहाँ पे फिलअप देखिए, the turnip grew until it was, turnip इतना बड़ा हुआ जब तक कि वो दो गुना नहीं हो गया था आदमी के सिर के, लेकिन जब उसे मेज़र किया गया था तो वास्तव में वो दो गुना नहीं था, तीन गुना था। लेकिन यहाँ पे केवल हमें ग्रीव के बारे में पूछा जा रहा है कि कितना बढ़ा, तो वो दो टाइम्स बढ़ा था, टू टाइम्स बढ़ा था, लेकिन असलियत में वो थ्री टाइम्स बढ़ा था, क्योंकि जब उसे मेजर किया गया था तब वो थ्री टाइम्स बढ़ा था। The black and white cat came running into the, कहाँ आई थी? गार्डन में आई थी। और ये सेकंड था हमारा, the little old man went out to water his turnip seed in, कब जाता था वो? प्रत्येक सुबह को। The little girl took hold, जो लिटिल गर्ल थी वो किसको पकड़े थी? लिटिल ओल्ड वुमन को पकड़े हुए थी। फिर आपके क्वेश्चन आंसर हैं, यहाँ पे दो एक्सरसाइज दोनों सेम ही हैं, दोनों में किसका यूज़ ज़्यादातर दिखाया गया है? बी गोइंग टू और विद का। तो गोइंग टू का मतलब होता है वाला है, जैसे Vinay will go next week, Vinay अगले हफ्ते जाएगा। We will going to get get new television, हम क्या खरीदने जा रहे हैं? एक नया टेलीविज़न खरीदने जा रहे हैं, तो जा रहे हैं करके लगाते हैं, यानी जा वाले हैं, तो will going to का यूज़ करते हैं। तो ये पोर्शन आपका ग्रामर में समझाया जाएगा अच्छे से, तब आप वहाँ समझ पाएंगे। तो आपको ये एक्सरसाइज फिल करनी होगी। बाकी आपके पीछे हैं ये, इनका यूज़ बताया गया, उन्हीं को जो यहाँ पे हमने पढ़े थे उन्हीं का यूज़ यहाँ पे दिखाया गया, और ये आपको नहीं करना है।